आज हम दुन्या में Medical Infrastructure इस तरह से बना रहे हैं जैसे कि हम सब उम्मीद कर रहे हैं कि किसी दिन हम सब गंभीर रूप से बीमार हो जाएंगे जरूरी नहीं है कैसा हो आप नर्मदा जी के पास रहते हैं जरूरी नहीं है कैसा हो और ऐसी कई न दिया हैं जरूरी नहीं है कि ऐसा हो अगर आपको पता हो कि तत्वों को कैसे संभालना है अगर सारे नहीं तो कम से कम पानी और हवा को अपने नियंतरण में लेना बहुत आसान है इन दो तत्वों तक पहुँच आसान है अगर आप इन दो को अच्छे से संभालते हैं और अपने खान-पान के बारे में थोड़े जागरूग रहते हैं, तो आप कभी डॉक्टर के पास नहीं जाएंगे। हम सास में लेते हैं, पानी जो हम पीते हैं, आकास जो हमें थामे हुए है, जब हम इनका आदर नहीं करते, तो हमारे भीतर उनका भरताव बहुत अलग होता है। तो ये बदल जाएगी, आप इसे कैसे छूते हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण है, उदारन के लिए, यहाँ पानी को तांबे के बरतन में रखा गया है, और उपर एक फूल रखा है, क्योंकि ये भगवान है। और कौन भगवान है? अगर आप एक दिन पानी नहीं पीते, तो सिर्व यही भगवान है, दूसरा कोई भगवान नहीं, ठैना? आप पानी के साथ कैसा बरताव करते हैं? वो याद बहुत लमबे समय तक रहती है, पानी के साथ हमारा बरताव, हमारे सिस्टम में हर चीज के गुण को बदल देता है इस विज्ञान को हमने हमेशा से जाना है लेकिन आज आधोनेक विज्ञान ने इस पर बहुत सारे प्रयोग किये है और वो कह रहे हैं कि पानी एक लिक्विट कम्प्यूटर है ये अपने अंदर जिस मातरा में यादाश्त और बुद्धि मत्ता रखता है ये एक लिक्विट कम्प्यूटर है या ये एक फ्लूइट कम्प्यूटर है हमने हमेशा से ये जाना है चन्नामरत यही है एक बूंत पानी के लिए लोग मंदिर में जाकर इसलिए खड़े होते हैं क्योंकि उसमें इश्वर की स्मृति है आप उसे अपने अंदर लेना चाहते है अगर देवता शक्तिशाली है और पानी ने उन्हें स्पर्श किया है तो उसमें इश्वर की स्मृति है आप चाहेंगे कि वो आपके सिस्टम में प्रवेश करे लेकिन इस तरह के पवित्र स्थान पर होना ही अपने आप में एक वर्दान है अगर कुछ ऐसे तरीके हैं जिनसे आप पानी में हो सकते हैं अगर कोई ऐसा करता है सारी क्रॉनिक यानि पुरानी बिमारियां चली जाएंगी बिमारियां संक्रामक होती हैं या फिर क्रॉनिक होती हैं संक्रामक रोग एक बाहरी हमला है बाहरी जीवानू हमारे शरीर में घुसकर हमें परिशान करते हैं इसके लिए आपको डॉक्टर चाहिए आपको लड़ाई करनी होगी आम तोर पर हम केमिकल बॉमों से उन पर हमला करते हैं लेकिन लोगों की सत्तर प्रतिशत से ज्यादा बिमारियां खुद की बनाई होती है हम खुद अपने शरीर के अंदर उनको पैदा करते हैं इसके बुनियादी वज़ा है इन तत्वों के साथ हमारा बरताफ अपने भीतर और अपने आसपास इस तत्वा कते ताधुनिक जीवन शैली में उन तत्वों के लिए जरा भी आदर नहीं है जो हमारे जीवन का निर्मान करते हैं तत्वों के साथ बुरा बरताफ करके हम उम्मीद करते हैं कि हमारे भीतर ये अच्छा बरताफ करेंगे यह नहीं करेंगे यहां नर्मदा के किनारे यही समय है कि हम इस संस्कृति को वापस लाएं क्योंकि यह घूम कर वहीं आ गया है अब आधुनिक विज्ञान भी कह रहा है कि आप पानी के साथ जैसा बरताव करेंगे वैसा ही बरताव वो आपके भीतर करेगा और हमें यह सीखना होगा अगर हमें सेहत मंद रहना है, खुशाल रहना है, कामयाब होना है, समरिद्ध होना है तो यह जरूरी है कि आपके भीतर के तत्व आपके साथ सही योग करें वरना कुछ भी काम नहीं करेगा हमारे शरीर का 72 पतिशत हिस्सा पानी है अपने भीतर इस मुख्य तत्व को हम कैसे आसानी से शुद्ध कर सकते हैं एक आसान चीज है पानी के साथ आपका बरताव, कम से कम पीने वाले पानी के साथ मुझे पता है कि आजकल हर कोई प्लास्टिक की बोतलों से पानी पी रहा है अगर आप इसे धातू के बरतन में रखते हैं, खासकर तांबा या तांबे की मिश्र धातू तो पानी की प्रकृती ही बदल जाएगी और पारंपर एक रूप से मुझे पता नहीं कि उत्तर भारत में ये प्रता है या नहीं लेकिन दक्षन भारत में आज भी ये काफी आम बात है कि पानी के बरतन की रोज पूजा होती है वोज पर थोड़ी विभूती और कुम-कुम लगाते हैं और एक छोटी सी आरती करते हैं क्योंकि पानी में जबरतस्त यादाश्त होती है उन यादों के अनुसार ही वो बरताब करता है ये सरल सी चीज हर कोई शुरू कर सकता है और तमिल नाडू में हम लोगों को शुद्ध तामबे के बरतन इस्तिमाल करने के लिए प्रोजसाहित कर रहे हैं क्योंकि तामबा इतना ये सबसे अच्छी सुचालक धातू है और ये पानी को उर्जवान बनाता है अगर आप इसके रासायनिक संगठन को देखें तो वो नहीं बदलेगा यही इसकी खासियत है पानी के सिर्फ आनविक संरचना ही बदलेगी आपने शायद इसका अनुभव किया होगा क्या नर्मदा में कहीं पर ज़रना है? ज़रना है? मान लीजे कि पानी 20-25 फुट की उचाई से गिर रहा है ज़रने के तुरंथ बाद अगर आप पानी को छूते हैं तो आपको पानी रेश्मी लगेगा क्या आपने देखा है? क्योंकि पानी अपने ही अंदर फूटता है और उसके आन्विक संरचना बदल जाती है इसलिए वो अलग महसूस होता है आज लोगों ने वाटर इंप्लोडिंग मशीन्स बना लिये आप मशीन से पानी अंतय विस्फोट करा सकते हैं वो पानी को मतती है और उसमें अंदर ही अंदर विस्फोट करती है ऐसा पाया गया है कि अगर आप वो मशीन इस्तेमाल करते हैं तो केवल 10 प्रतिशत पानी से आप पौधों को अभी की तरह ही उगा सकते हैं पानी की खपत कम हो जाएगी 10 प्रतिशत पानी के साथ भी पौधे उतनी ही पैदावार देंगे क्योंकि इंप्लोट के अगया पानी रेशमी हो जाता है और उसकी पौधे या पेड का हिस्सा बनने की क्षमता काफी बहतर हो जाती है तो अगर आप खेती करते हैं तो इंप्लोडिंग मशीने ला सकते हैं इंगलेंड में कुछ लोगों के पास उसका पेटेंट है हम कुछ मशीने लाकर तमिल नाडू के किसानों को उसकी सेवा दे रहे हैं ताकि वो इंप्लोडेट पानी का प्रयोग करें और खेत में उनका पानी का खर्च बहुत कम हो जाएगा क्योंकि कब तक आप पानी को पंप करेंगे इन दिनों बिजली भी मुफ्त नहीं है तो किसानों को ये बहुत महंगा पड़ता है अगर उसे कम पानी पंप करना पड़े तो इससे बहुत फर्क पड़ेगा रोज के इस्तिमाल के लिए बस एक तांबे का बरतन हर दिन अगर आप इसके पास एक दिया जलाते हैं एक फूल रखते हैं तो पानी जिस तरह से आपके भीतर बरताफ करता है वो बदल जाएगा और पानी पीने से पहले बस एक पल के लिए कृतग्यता और आदर की भावना क्योंकि यही वो सामगरी है जिससे आप अपना जीवन बना रहे हैं कोई अंजान भगवान नहीं यही वो पडार्थ है जो हर पल आपके जीवन को बना रहा है आप इससे कैसा बरताफ करते हैं यह बहुत महत्वपून है अपनी भावना में, विचारों में अगर आप पानी को आपको कोई देवी देवता सोचने की जरूरत नहीं है आप बस हकीकत को समझे सच्चाई यह है कि पानी के बिना आप जिन्दा नहीं रह सकते हाँ जो भी आपके जीवन का आधार है आप उसके सामने जुकते हैं है ना तो यह पानी, यह भोजन बस इनके प्रती आधर लाना आप देखेंगे कि जो मात्रा में आप खाते हैं वो भी घट जाएगी और आपके अंदर इनका बरताफ भी बदल जाएगा अगर आपको कोई इंफेक्शन नहीं होता है और अगर आप इन तत्तों से ठीक से बरताफ करते हैं तो शायद आप फिर कभी डॉक्टर का चहरा नहीं देखेंगे जब तक कि आप खुड डॉक्टर नहीं हो झाल